दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में जो बात करेंगे विन टोकन्स के बारे में जो सम्तिंग कोईन मार्केट केप के ऊपर 141 वे नंबर पर लिश्टेट है होके उसकी जो रेकिंग है 141 वे नंबर पर है अगर उसके लाव बात करते हैं तो मैक्सिमम जो सप्लाई काफी जादा है लगबग 766 बिलियन जो सप्लाई है अभी तक हो चुकी है 77 परसें और अभी जो मार्केट में इसकी जो हाई प्राइज थी लगबग मार्च या अपरे जो मैं आपको बतायाता हूं लगबग गया था मार्च में है उसके बात में काफी तक डाउन हुआ उसके बारकेट में अभी यह उपर जाने की संभवना है ठीक है अगर बात करेंगे विन टॉकन के बारे में तो विन टॉकन लगबग टोंगं लगबेस एक Français जो market में run कर रहा है Tron का आपने नाम सुना होगा इसके लवा आपने BTT का नाम सुना होगा Blink का नाम सुना होगा आपने इसके लवा एक token over है मैं नाम उसका बुल गया तो चलिए start करते हैं start करने से पहले कितना win जा सकता है वापिस और कितना मार्केट में बूम कर सकता है तो वीडियो को एंट तक जरूर देखिए अगर आप हमारे टेलेगराम ग्रूप के अंदर नहीं है तो वाँ पे फटा फट जोईन हो जाए जहां से आपको ने ने अपडेट मिलते रहेगी अगर बात करेंगे तो विन जो टोकन से लगबग ये बार बार ये बरन कर रहे हैं हर बार ये विन टोकन को लाईव यहां पे बरनिंग इसकी हो रही है जो मैं आपको यहां पे दिखा सकता हूं लगबग मान के चलिए ट्रॉन सकंडौता ओर जी के उपर आप जाके विजिट कर सकते हैं और इनके ट्विटर रेकाउन पर जाके आप चेक कर सकते हैं लगबग बार बार इसकी जो बरनिंग है बार बार यहां पर हो रही है तो एक चांस इसका भी बनता है कि वापिस इसका जो एक दम पूरा हाई है उसका रेकोर्ड तोरने की संभावना भी इसकी मिल जाती है यानि की बढ़ जाती है यहाँ पर चेक कर सकते हैं लगबग हर बार 15 क्रोर टोकन यहाँ पर बर्न वनते हैं ठीक है मैं आपको यहाँ पर बतायता हूँ एक मिनट तो दोस्तो चलिए जान लेते हैं कि कितना अप जा सकता हैं कितना आप नहीं जा सकता हैं तो उसके पहले मैं यहाँ पर बतायता हूँ और अभी उसके पहले एक पताया था मैंने आपको कि सीप टोकन का कल का एक वीडियो था उसमें लगबग अभी 16% प्रोफित लोगों को मिल चुका है और टार्गेट ही रहेगा यह वाला जो यह चोटा सा जूम इन करूंगा तो बड़ा टार्गेट हो जाएगा ठीक है फर आपर जाएए विजीट करिए एंड कुछ आपको यहां पर हमेशा अपडेट मिलते रहेगी तो यहां पर मैंने सर्च किया और सर्च करने के बाद में सर्च करने के बाद में यहां पर चेक कर सकते हैं कि एक मिनाट यहां पर ओके फोर होर्स का जो टाइम फ्रेम में मैंने यहां पर चूस किया है चूस करने के बाद में चूस करने के बाद में यहां पर चेक कर सकते हैं थोड़ा सा जूमिन कर लेता हूं जिस तरह से प्राइज उपर जा रहा है उस तरह से यहां पर से आया इसका हाई तोड़ा वापिस लो आया इसने इसको ब्रेक आउट निक किया यहां से वापिस अब किया इसका हाई तोड आपीस डाउंट्रेड आए तो इस समय अगर मानके चलिये मोटा-मोटा अगर मानके चलते हैं कितना जा सकता है मैं आपको बता आएटा रोपीस कि मैं आपके यह इसका हाइटोड़ाओके और यहां पर इसका हाइटोड़ा यहाँ पे इसका है तोड़ा ओके तो अब जो इसका टार्गेट होगा लगबग 0.008 सेंड्स के असपास मतलब मान के चलिए कि 5-7 पेसे 8 पेसे के असपास अगर यह जो फश टार्गेट होगा यह वाला अगर यह टार्गेट तूड़ जाता था यह वाला यहाँ से बाद में यहाँ पे सपोर्ट लेके उपर जाने की संभाव ना है तो उसके बाद में अगर बात करेंगे तो काफी अच्छा आपको इसमें अप डाउन देखने को मिल सकता है अगर यहाँ से यह ब्रेक आउट होता है लगबग 0.008 यहाँ से बाद में ब्रेक आउट मिल सकता है बहुत बड़ा यानि की बहुत बड़ा जो संभाव ना कर चलिए इस बार का जो इसने हाई को क्लोज किया था वही रेकोड यह बार बार वापिस कर सकता है तो इसके बाद में जो इसका टार्गेट होगा वो होगा लगबग मान के चलिए 0.0013 के आसपास और उसके बाद 15,16 और उसके बाद में इसका जो हाई होगा यह यहाँ पे तोड़ने वाला है तो आपके पास मौका है क्योंकि मार्केट में सबसे सस्ता कोईन है बाइनांस के उपर और सबसे सस्ता कोईन बाइनांस के उपर मिल रहा है तो और क्या चीए है तो यह जो ब्रेक आउट है अगर यहाँ पर मिल जाता तो नेक्स टार्गेट होगा 0.0008 के आसपास और उसके बाद में जो टार्गेट होगा 16-17 के आसपास ठीक है तो वो चलता रहेगा कोई दिक्कत नहीं है अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और अगर आप हमारे टेलेग्राम ग्रूप के अंदर नहीं है तो जोईन होजे जहां से आपको न नहीं है अपडेट हमें साथ मिलते रहेगी थैंक यू सो मच दोस्तों देन्यवाद